हेलो फ्रेंड्स, Anju Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ मलाईदार कोफ्ते। तो चलिए शुरू कर लेते हैं मलाईदार कोफ्ते बनाने के लिए। उसके लिए हमने कच्चे केले को काट के रख लिया है, इसे हम बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने से पहले हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच नमक, दो कटोरी पानी। फिर कुकर के ढक्कन बंद कर देंगे। अब इसे गैस पे रख देंगे, एक से दो सीटी आने तक उबाल लेंगे। ये देखिए केला उबल गया है। अब इसे छील के हम एक साइड बाउल में रख लेंगे। इसी तरह से सारे केले को छीलना है। अब इसे एक चाकू से हम छोटे चिप्स के आकार में काट लेंगे, पीसेस के आकार में। ये देखिए हमने केला को भी काट लिया है। केला कट गया है। अब इसे हम हथेली पर रख के हल्का हल्का सा दबा लेंगे इस तरह से। सारे केले को इसी तरह से हमें हथेली से दबाना है। अब इसमें थोड़ा सा मसाला डालेंगे हम। पहले डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी अमचूर पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी गरम मसाला, नमक स्वादानुसार। अब इसे चम्मच के सहायता अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। थोड़ी सी तेल लेंगे हम, एक से दो बड़े चम्मच। इसे सेलो फ्राई कर लेंगे। इसी तरह से जितने हमने केले चिप्स बनाए हैं उसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए एक साइड से अच्छे से हो गया है, फ्राई हो गया। अब दूसरे साइड से पलट के इसे भी फ्राई कर लेंगे हम। केले चिप्स फ्राई हो गए। अब इसे एक एक करके निकाल लेंगे। जो बचे हुए केले चिप्स है उसे भी फ्राई कर लेंगे। ग्रेवी के लिए हमने मसाला तैयार करना है। उसमें डालेंगे एक, एक कटोरे में आधे चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, थोड़ी सी अमचूर पाउडर, इसे पानी थोड़ा सा डाल लेंगे। इसे घोल बना के रख देंगे साइड में। देखिए घोल बन के तैयार हो गया मसाले का ग्रेवी अलग बनाने के लिए। अब एक कढ़ाई लेंगे ग्रेवी तैयार करने के लिए। उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल, तेज़पत्ता, हरी मिर्च। इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी अजवाइन है, कलौंजी है, सौंफ है और इलायची है तड़का के लिए। अब इसमें डालेंगे जीरा, थोड़ी सी राई दाना, इसे भी, और एक कटोरी कटा हुआ प्याज, इसे भी सेलो फ्राई कर लेंगे हल्का सा गुलाबी होने तक। ये देखिए हल्का सा गुलाबी हो गया है प्याज। अब इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर, इसे भी हल्का सा भून लेंगे।
हल्का सा भून लिया हमने, ये भी गुलाबी कलर का हो गया है। अब इसमें डालेंगे जो मसाला तैयार करके रखे थे ग्रेवी के लिए, ये हमने डाल लिया है। इसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे। कम से कम धीमे आंच पे हमें इसे भूनना है कि तेल छूट जाए साइड से। थोड़ी सी पानी डालें हमने कि अच्छी तरह से मसाला पक जाए। ये देखिए मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें डालें, डालेंगे एक चम्मच मलाई, थोड़ी सी गुड़, ताकि खट्टा मीठा का फ्लेवर आए इसमें, खाने में स्वाद आए। अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। आप ग्रेवी के अनुसार उसमें पानी डालें। हमने दो कटोरी इसमें पानी डाला है ग्रेवी के लिए। अगर आप चाहें तो सूखे बना सकती है, नहीं तो थोड़ा सा ग्रेवी भी रख सकते हैं। ये देखिए हमने दो कटोरी डाला, इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। इसे अच्छी तरह से उबाल लेंगे एक उबाल तक। अच्छी तरह से मसाला हमने ढक दिया है। ये देखिए उबालने लगा। जो हमने फ्राई चिप्स काट के तैयार किया था केले का, उसको हम इसमें डाल लेंगे कोफ्ते के अनुसार। अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और इसे ढक देंगे पाँच मिनट के लिए धीमे आंच पे। ये देखिए कोफ्ता, मलाईदार कोफ्ता बन के तैयार हो गया है। आप इसके साथ में पूड़ी, पराठा, रोटी, चावल के साथ में परोस सकते हैं। इसके साथ हमने गार्निशिंग के लिए हमने मलाई का यूज़ किया है।